नमस्कार, आप देख रहे हैं dd news, आपके साथ मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और हमारे इस खास बुलेटिन Express 100 में आप सभी का स्वागत है, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं राजनीति, मनोरंजन, देश दुनिया, खेल और व्यापार जगत की सभी बड़ी खबरों को एक्सप्रेस यानी फटाफट अंदाज में। मैं हूं गौरव श्रीवास्तव, तो देखिए खबरें तेज रफ्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राजस्थान की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। अजमेर से दिल्ली को जोड़ने वाली ये ट्रेन देश की 14वीं वंदे भारत ट्रेन है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज़ादी के बाद रेलवे के आधुनिकीकरण पर हमेशा राजनीतिक स्वार्थ हावी रहा। 2014 के बाद रेलवे पर राजनीतिक सौदेबाजी का दबाव हटा तो भारत में रेल दौड़ने लगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि केंद्र सरकार राजस्थान में सड़क के साथ साथ रेल संपर्क को भी सर्वोच्च प्राथमिकता दे रही है और इस राज्य को नई संभावनाओं और नए अवसरों की धरती बना रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मध्य प्रदेश के नवनियुक्त शिक्षकों को गुरु मंत्र देते हुए कहा कि नई शिक्षा नीति लागू करने में शिक्षकों की अहम भूमिका होने वाली है और शिक्षक कभी भी अपने भीतर के विद्यार्थी को मरने ना दें, क्योंकि यही उन्हें नई ऊंचाइयों पर पहुंचाएगा। गृह मंत्री अमित शाह कल जम्मू कश्मीर की सुरक्षा स्थिति पर समीक्षा बैठक करेंगे। नई दिल्ली में होने वाली बैठक में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल, गृह सचिव, डीजीपी और अन्य अधिकारी भी भाग लेंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने बुधवार को नई दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और कांग्रेस नेता राहुल गांधी के साथ विपक्ष को एकजुट करने के मुद्दे पर मुलाकात की। नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से भी मुलाकात की। मुलाकात के बाद नीतीश कुमार ने कहा कि हम अधिक से अधिक विपक्षी पार्टियों को एकजुट करेंगे। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने विपक्षी एकता पर हमला बोलते हुए कहा कि भ्रष्टाचारी दल मिलकर महागठबंधन बना रहे हैं, लेकिन सब जानते हैं कि ये जनता को ठगने के लिए ठगबंधन बना रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को असम का दौरा करेंगे और इस दौरान लगभग 14,300 करोड़ रुपए की विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। सहकारिता मंत्री अमित शाह और पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने सहकारिता क्षेत्र के लिए कई अहम निर्णय लिए। पीएसीएस को पेट्रोल डीजल डीलरशिप आवंटन में प्राथमिकता मिलेगी। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा नेता जगदीश शेट्टार ने कहा कि उन्होंने अपने बारे में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा को ब्रीफ किया है कि वे चुनाव लड़ना चाहते हैं। कर्नाटक के पूर्व उप मुख्यमंत्री लक्ष्मण सावदी ने आज भाजपा की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने के अपने फैसले की घोषणा की। उन्हें आगामी विधानसभा चुनाव के लिए टिकट नहीं मिला है।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व स्पीकर के थिमप्पा की बेटी डॉक्टर राजनंदिनी आज भाजपा में शामिल हुई। वे पूर्व मुख्यमंत्री BS Yediyurappa की मौजूदगी में भाजपा में शामिल हुई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज नई दिल्ली में रक्षा वित्त और अर्थशास्त्र पर 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया। America, Britain, Japan, Australia, Sri Lanka, Bangladesh और केनिया के प्रतिनिधि सम्मेलन में हिस्सा ले रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि रक्षा पूंजी और राजस्व खरीद की एक निष्पक्ष, पारदर्शी और ईमानदार प्रणाली के लिए हमारे पास व्यापक ब्लू बुक्स होनी चाहिए। इससे रक्षा उपकरणों और प्रणाली की खरीद के नियमों और प्रक्रियाओं को संहिताबद्ध किया जा सकता है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने JNU में एक सेमिनार में कहा कि भारत की योग्यता हमेशा कठिन समय में ही दिखाई पड़ती है। उन्होंने कोविड महामारी का उदाहरण दिया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया जल्द ही ई फार्मेसी के प्रतिनिधियों के साथ बैठक करेंगे। ये ई फार्मेसी सरकार के रडार पर है। भारत ने ब्रिटेन के साथ हुई 5वीं गृह मामलों की वार्ता के दौरान खालिस्तान समर्थक उग्रवाद सहित ब्रिटेन में जारी भारत विरोधी गतिविधियों का मुद्दा उठाया। भारत ने चिंता जताई कि ये तत्व इसका दुरुपयोग कर आतंकवादी गतिविधियों को सहायता और बढ़ावा दे रहे हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वॉशिंगटन डीसी में IMF की उप प्रबंध निदेशक गीता गोपीनाथ से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने वित्तीय क्षेत्र में तनाव, मुद्रास्फीति और भू राजनीतिक विखंडन जैसे विषयों पर बात की। केंद्रीय सड़क निधि से दिल्ली को 1500 करोड़ राशि देने की केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने घोषणा की। धौलाकुआं से एयरपोर्ट को जोड़ने वाली सड़क के सुंदरीकरण से जुड़ी योजना के पूरा होने पर टर्मिनल 1 के पास आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने ये घोषणा की। युगांडा दौरे पर विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने आज जिंजा में राष्ट्रीय अपराध विज्ञान विश्वविद्यालय के परिसर का उद्घाटन किया। विदेश मंत्री ने इसे भारत युगांडा संबंधों के लिए गौरव का क्षण बताया। युगांडा के जिंजा में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने महात्मा गांधी की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। महाराष्ट्र में विपक्ष के नेता अजीत पवार ने सह्याद्री गेस्ट हाउस में सीएम एकनाथ शिंदे और डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात की। बैठक राज्य में पिछले दिनों हुई बेमौसम बरसात और ओलावृष्टि पर चर्चा करने के लिए हुई। राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के अनशन पर कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर रंधावा ने कहा कि इस मामले पर कार्रवाई की पहल की जाएगी। अलवर में भाजपा की जन आक्रोश महाघेराव रैली पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने कहा कि राजस्थान में सरकार अस्थिर और दो खेमों में बटी हुई है। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि उनकी पार्टी राज्य में होने वाले आगामी नगरीय निकाय चुनाव अकेले दम पर लड़ेगी। दिल्ली मेयर चुनाव के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है। 26 अप्रैल को होने वाली बैठक में दिल्ली के मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव किया जाएगा। मेयर और डिप्टी मेयर के लिए उम्मीदवार 18 अप्रैल तक नामांकन कर सकेंगे।
उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी अतीक अहमद प्रयागराज की नैनी जेल पहुंच गया है। अतीक को अहमदाबाद की साबरमती जेल से लाया गया है। जम्मू कश्मीर के शोपियां के चकुरा इलाके में सुरक्षा बलों और आतंकियों में मुठभेड़ जारी है। वहीं एक दो आतंकियों के फंसे होने की भी आशंका है। अमृतसर के स्वर्ण मंदिर में सिख गुरु अर्जुन देव जी की जयंती पर रोशनी और आतिशबाजी से आसमान रोशन हो उठा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने मिलेट्स 2023 के अंतर्गत आयोजित क्षमता और अवसर राष्ट्रीय सम्मेलन के शुभारंभ समारोह पर कहा कि मिलेट्स किसानों के लिए अपनी कम लागत क्षमता के कारण उपयोगी है। वहीं पोषक तत्वों से भरपूर होने के कारण आज हम बदलते परिवेश में हम सबके लिए भी आवश्यक है। पंजाब के भटिंडा में सैन्य ठिकाने पर आज सुबह हुई गोलीबारी में 4 लोगों की जान चली गई। राज्य पुलिस ने इसे आपस में हुई गोलीबारी की घटना बताया। थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे ने भटिंडा में हुई गोलीबारी के सिलसिले में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को जानकारी दी। सूत्रों ने यह जानकारी दी। लखनऊ और प्रयागराज की ईडी की संयुक्त टीम ने आज अतीक अहमद के 15 करीबियों के ठिकानों पर छापेमारी की। 1 करोड़ नकद और जेवर मिलने की खबर आ रही है। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी से आय से अधिक संपत्ति के मामले में आज होने वाली पूछताछ टल गई है। अब 20 अप्रैल को चन्नी को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। झारखंड की पूर्व उद्योग एवं खान सचिव रही निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल ने आज ईडी की विशेष अदालत के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। आत्मसमर्पण करने के बाद पूजा सिंघल को होटवार जेल भेज दिया गया। रांची में सचिवालय का घेराव और इस दौरान पत्थरबाजी एवं उपद्रव के मामले में जिला प्रशासन ने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा सहित भाजपा के 5 सांसदों, 3 विधायकों सहित 41 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। केरल में कथित मुख्यमंत्री आपदा राहत कोष घोटाले के मामले में लोकायुक्त अब 5 जून को सुनवाई करेगा। इसमें कथित रूप से पिनरई विजयन और मंत्रियों के शामिल होने की बात कही जा रही है। दिल्ली की डिफेंस कॉलोनी में स्थित एक स्कूल को आज सुबह बम मिलने की खबर के बाद खाली करा लिया गया। वहीं पुलिस ने यह जानकारी दी। बिहार की राजधानी पटना के एयरपोर्ट पर बम की सूचना से हड़कंप मच गया। जांच में सूचना गलत निकली। अफवाह फैलाने वाला समस्तीपुर से गिरफ्तार किया गया। पटना की एक अदालत ने मोदी उपनाम पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी की टिप्पणी को लेकर दायर मानहानि के मुकदमे में उन्हें 25 अप्रैल को पेश होने को कहा है। आबकारी नीति मामले में आरोपी दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई पूरी हुई। ईडी ने अपनी दलील दी। मामले की अगली सुनवाई 18 अप्रैल को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी के मसले पर सुनवाई संसद के मानसून सत्र तक टाली। केंद्र ने कोर्ट को बताया कि मानसून सत्र में नया डेटा प्रोटेक्शन विधेयक संसद में पेश किया जाएगा।
सुप्रीम कोर्ट में ईसाई और मुस्लिम दलित को भी अनुसूचित जाति का दर्जा देने की मांग करने वाली याचिका पर केंद्र ने पूर्व सीजेआई बालाकृष्णन की कमेटी की रिपोर्ट का इंतजार करने की दलील दी। कोर्ट 11 जुलाई को आगे की सुनवाई पर आदेश देगा। कर्नाटक बनाम महाराष्ट्र बेलगावी विवाद मामले में चौथे जज जस्टिस अरविंद कुमार के सुनवाई से खुद को अलग करने पर मामले की सुनवाई टली। मामले में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ अब नई बेंच का गठन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के एक नेता के खिलाफ राजस्व बकाया मामले में राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत की जारी कार्रवाई को रद्द कर दिया। दिल्ली हाईकोर्ट ने निर्वाचन आयोग के अन्नाद्रमुक के संशोधित पार्टी नियमों को 10 दिन के भीतर रिकॉर्ड में लेने और वेबसाइट पर अपलोड करने के लिए कहा। केरल हाईकोर्ट ने सोने और डॉलर की तस्करी मामले में मुख्यमंत्री पिनराई विजयन के खिलाफ अदालत की निगरानी में जांच की मांग वाली याचिका खारिज कर दी। केरल हाईकोर्ट की एक खंडपीठ ने अपने 2022 के फैसले में भूल जाने के अधिकार पर एक टिप्पणी को हटाने से इनकार कर दिया है, जिसमें यह सुझाव दिया गया था कि अदालत के दस्तावेजों और निर्णयों से निजी जानकारी को पहचानने और हटाने के लिए गूगल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उपकरणों का उपयोग कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान में एक व्यक्ति को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में गिरफ्तार 74 वर्षीय वकील को जमानत दे दी और कहा कि आरोपी को लगातार जेल में रखना जरूरी नहीं है। और यहाँ वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा स्थापित पंजाब नेशनल बैंक आज करोड़ों भारतीयों का बैंक है और अब अत्याधुनिक डिजिटल सेवाओं के साथ सभी का सपना सच कर रहा है। Celebrating 129th Foundation Day, PNB, भरोसे का प्रतीक।
स्वच्छ जल और नारी का संघर्ष, दोनों का सदियों से संबंध रहा। पानी तो पहले भी था, कभी कांधों पर, कभी कमर पर, कभी माथे पर, कभी आंखों में। आजादी से लेकर 70 सालों तक केवल 3 करोड़ घरों में नल से आता पानी था। फिर छिड़ा एक जल आंदोलन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संकल्प उठाया जल जीवन मिशन। 3 वर्षों में 11 करोड़ से अधिक घरों में अब नल से जल पहुंचने लगा है। स्कूलों, अस्पतालों, पंचायतों, आंगनवाड़ियों, देश की सरहदों, सभी जगह पहुंचा पानी। हर घर जल।
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आइए खबरों में आगे बढ़ते हैं। महंगाई के मोर्चे पर राहत की खबर सामने आई है। खुदरा महंगाई दर मार्च महीने में गिरकर 5.66% पर पहुंच गई। ये फरवरी माह में 6.44% के स्तर पर थी। देश में बिजली, खनन और विनिर्माण क्षेत्रों के बेहतर प्रदर्शन और से औद्योगिक उत्पादन में बढ़ोतरी हुई है। देश का औद्योगिक उत्पादन सूचकांक फरवरी महीने में 5.6% बढ़ा है, जबकि फरवरी 2022 में ये 1.2% बढ़ा था।
केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड ने आयातकों और निर्यातकों द्वारा इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के जरिए देय सीमा शुल्क पर ब्याज छूट की अवधि 13 अप्रैल तक बढ़ा दी है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ऑफ इंडिया की योजना वित्त वर्ष 2023-24 में शेयर बिक्री और अन्य माध्यमों से 6,500 करोड़ रुपए जुटाने की है। घरेलू विमानन उद्योग लगातार सुधार के रास्ते पर है और वित्त वर्ष 2022-23 में हवाई यात्रियों की संख्या 60% बढ़कर 13.60 करोड़ रही। रेटिंग एजेंसी इक्रा आज यह जानकारी दी। घरेलू शेयर बाजार में लगातार आठवें दिन भी तेजी जारी रही। वहीं सेंसेक्स 235 अंकों की बढ़कर 60,392 पर बंद हुआ। निफ्टी भी 90 अंक बढ़कर 17,812 पर बंद हुआ। रुपया डॉलर के मुकाबले 3 पैसे मजबूत होकर 82.09 के स्तर पर बंद हुआ। सुजलॉन समूह की सेमकॉर्प की अनुषंगी green infra wind energy limited के लिए 50.4 मेगावाट क्षमता की पवन ऊर्जा परियोजना विकसित करने का ठेका मिला है। मूडीज इन्वेस्टर सर्विसेज ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि सरकार के प्रोत्साहन, स्थानीय स्तर पर बैटरी विनिर्माण, राज्यों के स्तर पर सब्सिडी और जीएसटी दरों में कटौती से देश में इलेक्ट्रिक वाहनों की पहुंच बढ़ाने में मदद मिलेगी। भारतीय वाहन उद्योग के दिग्गज और महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के मानद चेयरमैन केशव महिंद्रा का मुंबई में निधन हो गया। वे 99 साल के थे। प्रधानमंत्री मोदी ने केशव महिंद्रा के निधन पर दुख जताया। अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने कहा कि गोपनीय दस्तावेजों के कथित लीक की जांच तब तक जारी रहेगी जब तक कि उसका प्राथमिक स्रोत नहीं मिल जाता। यूक्रेन के रक्षा मंत्री ओलेक्सी रेजनिकोव ने लीक दस्तावेजों कीव के सहयोगियों के बीच कलह पैदा करने के लिए एक जानबूझकर किया गया प्रयास करार दिया। गुड फ्राइडे समझौते की 25वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में उत्तरी आयरलैंड के दौरे पर पहुंचे अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक से मुलाकात की। उत्तरी आयरलैंड के लिए आर्थिक अवसर के मुद्दे पर चर्चा की। जारी तनाव के बीच चीन ताइवान का एयर स्पेस बंद करने की तैयारी में है। 16 से 18 अप्रैल तक नो फ्लाई जोन की घोषणा हो सकती है। इटली सरकार ने प्रवासियों की संख्या में भारी वृद्धि से परेशान होकर आपातकाल की घोषणा की है। यह अगले 6 महीने तक जारी रहेगी। सऊदी अरब और ईरान के बीच राजनयिक संबंधों की बहाली हो गई है। ईरानी प्रतिनिधिमंडल ने बुधवार को रियाद में ईरानी दूतावास का दौरा किया। तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगन ने फिर से चुनाव अभियान की शुरुआत करते हुए बढ़ती महंगाई को इकाई अंक में लाने तथा आर्थिक विकास को बढ़ावा देने का वादा किया है। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने यूरोपीय संप्रभुता के महत्व पर जोर देते हुए कहा कि इससे ही यूरोप की पहचान जुड़ी हुई है। उज़्बेकिस्तान ने अपने देश के संविधान में कई संशोधनों को लेकर 30 अप्रैल को होने वाले ऐतिहासिक जनमत संग्रह को देखने के लिए भारत के निर्वाचन आयोग को आमंत्रित किया है। नेपाल के सिंधुली में हुए एक सड़क हादसे में 4 भारतीय पर्यटकों की मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति का सिंधुली जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। सभी मृतक बिहार के समस्तीपुर के निवासी थे।
अफगानिस्तान के हेरात में वीमेंस चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने ईद बाजार का आयोजन किया। इसमें अफगानी महिलाओं ने हस्तकरघा और अन्य उत्पादों को बेचा। इंडोनेशिया में अच्छी फसल के लिए बुकालेवो रस्म की शुरुआत हुई है। वहीं सामुदायिक खेती के दौरान रोपण और बुआई चक्र में मशीनों के उपयोग पर मनाही होती है। हांगकांग पैलेस म्यूजियम में नामी गिरामी ज्वेलरी ब्रांड के 300 आभूषणों की प्रदर्शनी की गई। इस प्रदर्शनी में पशु पक्षी के आकार के आभूषण नजर आए। इंडोनेशिया के पूर्वी जावा में स्थित एक कैफे में लोग तुर्की में किए जाने वाले इफ्तार का लुत्फ ले सकते हैं। कोलाबारा कैफे में ग्राहक तुर्की जैसे माहौल में अपना इफ्तार कर रहे हैं। अफगानिस्तान के हेरात प्रांत में लड़कियां आर्ट क्लास में कला के गुण सीख रही हैं। वहीं गौरतलब है कि अफगानिस्तान में अभी लड़कियों और महिलाओं की शिक्षा पर पाबंदी लगी हुई है। एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में भारतीय पहलवानों का शानदार प्रदर्शन जारी है। 53 किलोग्राम भार वर्ग में भारत की अंतिम पंघाल ने शानदार प्रदर्शन करते हुए फाइनल में जगह बना ली है। इससे पहले तीसरे दिन भारतीय पहलवानों ने 2 पदक जीतने में सफलता पाई। निशा दहिया ने 68 किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक अपने नाम किया। वहीं प्रिया ने 76 किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता। आईसीसी की ताज़ा रैंकिंग जारी। T20 ranking में भारत के सूर्य कुमार यादव ने शीर्ष स्थान बरकरार रखा है। सूर्य कुमार 906 अंक लेकर सूची में पहले स्थान पर काबिज हैं। गेंदबाजों की सूची में शीर्ष 10 में कोई भी भारतीय शामिल नहीं है। अर्शदीप सिंह 14वें स्थान के साथ रैंकिंग में शीर्ष भारतीय गेंदबाज बने हुए हैं। क्रिकेट वेस्टइंडीज ने हाल के दिनों में टीम के प्रदर्शन की समीक्षा के बाद वेस्टइंडीज महिला टीम के मुख्य कोच कर्टनी वॉल्श को हेड कोच से हटा दिया है। इंडियन प्रीमियर लीग में कल गत विजेता गुजरात टाइटंस का सामना पंजाब किंग्स से होगा। चैंपियंस लीग के क्वार्टर फाइनल के पहले लेग में मैनचेस्टर सिटी ने बायर्न म्यूनिख को 3-0 से हरा दिया। चैंपियंस लीग के एक अन्य क्वार्टर फाइनल के पहले लेग में इंटर मिलान ने बेनफिका को 2-0 से हरा दिया। चैंपियंस लीग में आज अंतिम 2 क्वार्टर फाइनल खेले जाएंगे। अंतिम क्वार्टर फाइनल में 2 इटालियन क्लब आमने सामने होंगे। एसी मिलान का सामना घरेलू मैदान पर शानदार फॉर्म में चल रही पेनोली से होगा। इंग्लिश क्लब मैनचेस्टर यूनाइटेड के प्रमुख खिलाड़ी मार्कस रैशफोर्ड मांसपेशियों के खिंचाव के कारण कुछ मैचों से बाहर हो गए हैं। मोंटे कार्लो मास्टर्स में जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़ेवरेव ने अपनी जीत के सिलसिले को बरकरार रखते हुए अंतिम 16 में स्थान बना लिया है। एक अन्य मुकाबले में नॉर्वे के कैस्पर रड ने दूसरे दौर के मुकाबले में जीत हासिल करने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ी। दुनिया के नंबर 1 टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने मोंटे कार्लो की प्री क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली है।
गत विजेता ग्रीस के स्टेफनोस सित्सिपास ने मोंटे कार्लो मास्टर्स में जीत के साथ आगाज किया। अभिनेता संजय दत्त कन्नड़ फिल्म केडी में बम विस्फोट सीक्वेंस की शूटिंग के दौरान घायल हो गए। बेंगलुरु के पास शूटिंग हो रही थी। Bollywood actress Alia Bhatt Heart of Stone के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी शुरुआत करने जा रही हैं। वो साल के सबसे बड़े फैशन इवेंट्स में से एक मेट गाला में डेब्यू करने जा रही हैं। लग्जरी कारों को छोड़कर दिग्गज अभिनेत्री और सांसद हेमा मालिनी ने मुंबई में मेट्रो और ऑटो में सफर करते हुए वो नजर आईं। अक्षय कुमार अभिनीत फिल्म राउडी राठौड़ का सीक्वल जल्द ही पर्दे पर आएगा। चर्चा है कि सिद्धार्थ मल्होत्रा राउडी राठौड़ 2 में पुलिसकर्मी की भूमिका निभाएंगे। अमेरिकी टीवी सीरीज सिटाडेल के हिंदी रीमेक में समांथा रूथ प्रभु और वरुण धवन के साथ एक्टर सिकंदर खेर स्क्रीन साझा करते हुए नजर आएंगे। नयनतारा माधवन और सिद्धार्थ के एक साथ निर्माता श्रीकांत की फिल्म टेस्ट में नजर आएंगे। निर्माता श्रीकांत पहली बार फिल्म का निर्देशन कर रहे हैं। फिल्म निर्माण कंपनी धीरालाल एंटरटेनमेंट की फिल्म बेरा एक अघोरी का ट्रेलर रिलीज हो गया है। फिल्म 28 अप्रैल को रिलीज होगी। मराठी शायर और गायक शहीर साबले के जीवन पर आधारित मराठी फिल्म महाराष्ट्र शाहिर का ट्रेलर रिलीज हुआ है। फिल्म 28 अप्रैल को रिलीज होगी। डिम्पल कपाड़िया OTT पर सास बहू और फ्लेमिंगो सीरीज के साथ डेब्यू करने जा रही हैं। ये सीरीज 5 मई को हॉटस्टार पर रिलीज होने वाली है। Bollywood actor Anil Kapoor Hollywood star Jeremy Renner के साथ OTT series Renner version में स्क्रीन स्पेस शेयर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसी के साथ फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।